भिंडी कितने दुनों तक रहती है पूरी एक फसल में लगवक तीन में ने किया और एक एकड जमीन में जब सामान रूप से पैदावार होती है यूरिया डिय पीसी जो लोग पैदा करते हैं कितनी हो जाती है करीब सामान पर जो यूज करते हैं अचर जी उनकी 30 कुंटल तो मैक्जमम हो पाती एक एकड में तो 25 से 30 कुंटल मने जो अच्छी फसल लेते हैं केमिकल्स डाल करके और हम जो गोबर गोमुत्र से करते हैं तो 38 से 40 कुंटल मने उसको मैं कह सकता हूं 35 से 40 कुंटल मने इसके अंदर भी करीब जो है हमारा जो 5 से 10 प्रतिशत 10 से 20 प्रतिशत और खर्चा जो है मैंने काना कम लागत ज्यादा उपज हमने इसी संकल्प के साथ खेती शुरू की थी अब इसमें गोमुत्र गोबर के चोकिदार और जैविक क्रांती डालने से मुझे लगता है करीब इसमें जिस तरह से अभी प्रारंवी कुरूप में देखने में लग रहा है वैसे तो जब तीन मैने की पूरी फसल ले ली जाएगी तब इसको टोटल विल्वेट कर सकेंगे इसका मुल्यांकन कर सकेंगे ल और जो केमिकल वाले भी कर रहे हैं तो वो भी अपनी और उपज बढ़ा सकते हैं मात्र धर्ती का चोकिदार और यह जैविक करन्ती का उप्योग करके अभी कितनी-कितनी निकली भाई एक-एक बार में अब एक बार तोड़ा जैसे यह यह पहली बार की यह कटाई है जह है फस्ट टाइम में तोड़ाई बोलो कटाई बोलो हार्वेस्टिंग बोलो अंग्रेजी में फसल को लिया हमने पहली बार ऐसे इसको कितनी बार तोड़ते हैं करीब-करीब और पैदा फसल कितनी दिन में देने लग जाती है फसल तो यह देने लगती है जिसमें पीछे मेरे देख रहे हो यहां गोलवाला बेंगन भी है अलग-अलग तरह का सामने भी है छोटा भी है बड़ा भी है और लोग भड़ता बना करके खाते हैं इसका सब्झी टीवी बना करके खाते हैं फिर एक यह लंबे वाला है दोनों हैं दोनों तरह के और बैंगन में यह डेड़ साल हो गया है अभी छे मेना और फल दे गए तो एक ही बार बो करके दो साल फल ले रहें डेड़ साल में 260 क्वेंटल हो चुका है नोर्मली जो केमिकल से खीती करते ह लगबग 200 क्वेंटल पैदावार होती है उनकी तो यहां 260 क्वेंटल हो रही है और खर्चा नहीं तो कम लागत ज्यादा उपज और एक स्वस्थ आहार स्वस्थ घर परिवार स्वस्थ भारत स्वस्ष्व की कल्पना यह इस कुदर्ती जैविक विश्व मुक्त खेती का रोग भी बहुत ज्यादा होते हैं अर्थाथ इसमें कीड़ा बहुत लगता है अभी तो मैं जैसे जनरल तोड़ रहा हूं तो इसमें केड़ा दिखनी रहा है इसमें कीड़े बहुत आते हैं उससे करीब 10-20 प्रतिशतों फसल ऐसे विकार हो जाती है उसकी कीमत भी नहीं म आप फसल वेकारी हो जाती है हम लोग गयों से लेकर के गन्ने से लेकर के और धान से लेकर के कितने पैदावार कर लेते हैं गयों की महराजी अभी जो इस्वार आई है बैसे तो 28 कुंटर तक ले चुके हैं इस वार भी जो हमने निकाली है इसमें तो 19.60 किलो आई है एक ए एकड़ में म Dinamo, नॉरमल कंट्रोल वाले में हो जो हमने अपने टाइल या भी तो 28 लीक लेकर में या अन्या फार इस कंटल बाला है उसक्ञ लियर से लेकर अन्या उट्हार के और 28 लेकर के लेकर और उर इक के अंदर दने किते हैं ऐस्मारे के अंदर में कि लृस्त दने तक इसमें और फसल आपको दिखाई है अभी तू काट लिए गई है यह दकोई पड़ा हुआ है एक यहां पर चलो मिल गया है यह इतने बड़ी-बड़ी वाले होते हैं इसके और मारजी फटाओ देखना एक कितने टिलर आई है देखो एक दो तीन चार पांच छाट आट नो दस इसके अंदर टिलर आते हैं इसके अंदर मतरब यह पोधे निकलते एक-एक बीच से